नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुशील पुनिया और आप देखना शुरू कर चुके हैं JINU GROUP SERVICES। देश दुनिया में चल रही किसानों के लिए अनेकों योजनाओं की जानकारी पाने के लिए हमारी इस वीडियो को अभी लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, ताकि हम आपको अनेकों योजनाओं की जानकारी समय पर उपलब्ध करवा सकें। आप हमें Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं, टाइप करें at the rate JINU groups, वहां भी हम आप अपनी आने वाली हर एक वीडियो की अच्छी अच्छी पिक्स डालते रहते हैं। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं।
दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि राजस्थान सरकार 7 फरवरी से जो शिविर है कर्ज माफी के लगाने जा रही हैं, 7, 8 और 9 फरवरी को शिविर लगाए गए। इन 3 दिनों में लगभग मुख्य 5-5 शिविर है पर डिस्ट्रिक्ट के हिसाब से लगाए गए थे। हर डिस्ट्रिक्ट में 5 शिविर लगाए गए थे, लेकिन 14 फरवरी के बाद में ये शिविर हैं वो रेगुलर लगने जा रहे हैं। तो दोस्तों, इन शिविरों के अंदर जो डिटेल मांगी गई, सहकारी बैंकों के लोन जो माफ़ किए गए कुछ किए गए, बाकी के जो जिनके नहीं किए गए, मतलब अब तक जिनको पता ही नहीं है कि उनके उनके शहर या उनके गांव या उनकी जो भी सहकारी समिति है उसमें नहीं लगाया अभी तक शिविर, तो नॉर्मल सी बात है उनको पता नहीं है कि उनका लोन माफ़ होगा भी या नहीं होगा, होगा तो कितना होगा, नहीं होगा तो क्यों नहीं होगा। ठीक है दोस्तों, तो इस वीडियो में मैं उन सभी ऐसे किसानों को जो मतलब शिविर के अंदर जिनका नाम नहीं आया या फिर मतलब जिनके पंचायत स्तर पर कोई शिविर नहीं लगा, उन लोगों के लिए मैं ये वीडियो लेकर के आया हूँ। उनको मैं ये बताऊंगा कि उनका कितना लोन माफ़ हुआ है। दोस्तों, आप चेक कर सकते हैं कि आपका लोन कितना माफ़ हुआ है। सहकारी बैंक का जो लोन है वो आपका लोन कितना, 50,000 पिछली बार सरकार ने माफ़ कर दिया था, उसके बाद में कितना बचा हुआ है और आपका कितना लोन माफ़ हुआ है, ये डिटेल ऑनलाइन है वो अपलोड हो चुकी है। लगभग डिस्ट्रिक्ट की सभी सहकारी समितियों की जो डिटेल्स हैं वो अपलोड हो चुकी है। ठीक है दोस्तों, तो मैं आपको बत-, मैं आपको ऑनलाइन स्क्रीन पे दिखाऊंगा कि आपको किस तरह से कौन सी वेबसाइट के ज़रिए चेक करनी है। ठीक है दोस्तों, लेकिन मैं आपको ये भी बता दूं कि अभी सभी सहकारी समितियों के टोटल डाटा हैं वो तो शायद आपको नहीं मिलेंगे। हो सकता है कि मतलब सपोज करो किसी सहकारी समिति के अंदर 200 खाते हैं, मतलब 200 किसान हैं जिनके कर्ज, जिन्होंने कर्ज ले रखा है, हो सकता है उनका 120 या 130 लोगों का जो डिटेल है वही अभी, अभी अपलोड हुई हो, ऐसा भी हो सकता है। लेकिन लगभग सभी सहकारी समितियों के टोटल डिटेल्स है, जैसे 200 किसान है तो 200 के 200 की डिटेल है वो अपलोड कर दी गई है। लेकिन कुछ सहकारी समितियों में भी इस कम डाटा है वो अपलोड हुआ है। जैसे मैंने कल भी चेक किया था, जैसे मैं मेरी खुद की बता रहा हूँ, मेरे खुद का खाता, मेरे खुद के पापा, खुद, पापा जी का खाता है, ठीक है, उसके बता रहा हूँ। तो ठीक है, उसमें पिछले कल तक थोड़ा कम था, मतलब लगभग साठ परसेंट लोगों के अपलोड थे, लेकिन आज लगभग पिचानवे परसेंट लोगों के जो खाते हैं वो अपलोड कर दिए गए हैं, अपडेट कर दिए गए हैं। ठीक है, तो अभी अपने मोबाइल की स्क्रीन पे चलते हैं, वहाँ मैं आपको दिखाऊंगा किस तरह से आपको आपका नाम, आपका जो ऋण है वो चेक करना है और कितना लोन माफ़ हुआ है वो चेक करना है। टोटल मैं आपकी पूरी डिटेल बताऊंगा, लेकिन उससे पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को लाइक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। एक लाइक आपका, एक लाइक, सिंगल लाइक मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है दोस्तों, तो चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर, जहाँ मैं आपको पूरा प्रोसेस है वो लाइव समझाने वाला हूँ। दोस्तों सबसे पहले आपको अपने ब्राउज़र में टाइप करना है lwa.rajasthan.gov.in। जैसे ये वेबसाइट आप टाइप करेंगे तो आपके सामने एक नया पेज ओपन होगा, जिसमें आपको सहकारी बैंकों की लिस्ट वगैरह टोटल सर्च करने को मिल जाएगी। आपका नाम वगैरह जो भी है, आपका जिस नाम से खाता है वो टोटल का टोटल आपको सर्च करने पे मिल जाएगा। जैसा कि मैं यहाँ पे दिखा रहा हूँ आपको lwa.rajasthan.gov.in। ठीक है, इसको ओके कर दीजिए। अब देखिए ये लेफ्ट हैंड पे जो थ्री डॉट दिखाई दे रहे हैं, इस पे आपको क्लिक करना है। इस डॉट पे आप क्लिक करोगे तो इसमें ऑप्शन है पहला होम, दूसरा इन्फॉर्मेशन, तीसरा फीडबैक, चौथा सर्च और लास्ट वाला है लॉगिन। ठीक है, इसमें आपको सर्च बटन पे क्लिक करना है। जैसे आप सर्च पे क्लिक करोगे तो आपके सामने एक नया पेज ओपन होगा, जिसमें आपको जो आपके जिस भी डिस्ट्रिक्ट में रह रहे हो, आप राजस्थान के जिस भी डिस्ट्रिक्ट में रह रहे हो, उस डिस्ट्रिक्ट का जो मुख्य मतलब जिला स्तर का जो सहकारी बैंक होता है वो आपको सिलेक्ट करना है। जैसे ही आप वो सिलेक्ट कर लेंगे तो उसके बाद में जैसे ये देखिए 2018 और 19 की ओल्ड स्कीम है, जिनका पचास हज़ार पिछले साल माफ़ हुआ है, वो चेक करना है तो आप इस पर क्लिक कर सकते हैं। अगर आपको अभी जो अब मतलब जिनके शिविर लगे हुए थे उनका माफ़ हुआ चेक करना है तो आपको 2019-20 न्यू स्कीम पे क्लिक करना है। तो सबसे पहले आपको बैंक का नाम सेलेक्ट करना है। जैसे मैं अपना शहर है मेरा हनुमानगढ़, हनुमानगढ़ डिस्ट्रिक्ट है तो मैं हनुमानगढ़ DCCB select कर लेता हूँ। ठीक है, तो जैसे ही मैं हनुमानगढ़ डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करूँगा तो नीचे ब्रांच के नाम ओपन होंगे। ठीक है, ये ब्रांच के नाम है जो आप सेलेक्ट करके आप आपका गांव का जो भी ब्रांच है वो आप सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मैं हनुमानगढ़ का हूँ, हनुमानगढ़ टाउन मेरा ब्रांच का नाम है। ठीक है, और पैक्स का नाम मतलब जो सहकारी समिति है आपकी पंचायत समिति, पंचायत घर में पंचायत स्तर पे जो समितियाँ होती है, सहकारी बैंक होते हैं, उनके नाम आपको इस लास्ट वाले ऑप्शन में सिलेक्ट करना है। नेट थोड़ा स्लो चल रहा है, इस वजह से थोड़ा टाइम लग रहा है। ठीक है, जैसे मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ, जैसे ये सेलेक्ट सात दस ग्यारह एस डब्ल्यू सेलेक्ट कर लेता हूँ। ठीक है, तो अब क्या होगा, इससे हनुमानगढ़ डिस्ट्रिक्ट का सिलेक्ट करने के बाद में हनुमानगढ़ टाउन लेवल पे, मतलब शहर जिला लेवल पे जो डिस्ट्रिक्ट ये समितियाँ हैं उसको उसको सिलेक्ट करने के बाद में समिति को, आपकी समिति को, आपकी सहकारी समिति जो भी है, आपका सहकारी बैंक जो भी है वो सिलेक्ट करते ही इसकी टोटल डिटेल इस बैंक की सात दस ग्यारह एस एस डब्ल्यू जो भी ये बैंक है, इस बैंक में कितने खाते हैं, कितने खातों का कितना ऋण है, मतलब माफ़ होने वाला कितना ऋण है, वो टोटल डिटेल यहाँ पे शो करेगा। यहाँ पे शो करेगा, उसमें आप देख सकते हैं कि आपका कितना लोन माफ़ हुआ है, किसी दूसरे का कितना लोन माफ़ हुआ है, कितना उसका पड़ा हुआ लोन था, मतलब ऋण उस पर कितना था। ठीक है दोस्तों, ये देखिए नीचे एंट्री जानी स्टार्ट हो गई। जैसे ये देखिए पहली लोन पहली है जैसे मनफुल राम हरे राम, ठीक है, कैटेगरी है इनकी अदर्स, और इनका प्रिंसिपल मतलब मूलधन था वो था अस्सी हज़ार रुपये। ठीक है, इंटरेस्ट जो लगा हुआ है वो जीरो है, चार्जेज है वो भी जीरो है। ठीक है, और इनका लोन है टोटल अस्सी हज़ार रुपये का। उनको देखो, ये देखो कुल छूट की राशि अस्सी हज़ार रुपये इनका माफ़ हो गया। इसका मतलब ये है कि ये जो फर्स्ट वाला बंदा है मनफुल राम हरे राम, इस बंदे का अस्सी हज़ार रुपये का लोन था, पिछला पचास हज़ार माफ़ होने के बाद में जो बचा हुआ लोन था वो था अस्सी हज़ार रुपये। ये अस्सी हज़ार रुपये पूरे के पूरे हैं वो माफ़ कर दिए गए हैं। ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है वेवर अमाउंट, कुल छूट की राशि अस्सी हज़ार। अब वर्तमान स्थिति मतलब करंट स्टेटस क्या है इसकी, मतलब माफ़ हो चुका है तो इसका सर्टिफिकेट वगैरह वितरित हो चुका है या नहीं हुआ है, ये यहाँ पे लिखा हुआ है पेंडिंग विद बेनिफिशरी, मतलब इनका फॉर्म है वो फिल होना अभी बाकी है। मतलब आपको सभी को पता ही है चौदह फरवरी के बाद में सभी के जो फॉर्म है वो अप्लाई होंगे, वो फॉर्म फिल करके उसके आधार कार्ड दे करके, ठीक है, जमा करवा करके उसके बाद में एक सर्टिफिकेट है वो जारी किया जाएगा सहकारी बैंक की तरफ से, वो अभी पेंडिंग है। ठीक है, इस तरह से आप मतलब ये देखिए फर्स्ट मतलब फेज में ये दूसरा तीसरा इस तरह से ये दस दस बंदों का नाम दिखा रहा है इसमें सिर्फ। ठीक है, आप नेक्स्ट भी कर सकते हैं या फिर आप एंट्रीज है वो ज़्यादा बढ़ा सकते हैं। उसके लिए क्या करना पड़ेगा आपको, ये देखिए एंट्रीज लिखा हुआ है दस, अगर आप दस पे क्लिक करोगे दस बंदों के नाम दिखाएगा, पंद्रह पे क्लिक करोगे पंद्रह पे दिखाएगा। ये जैसे सौ पे क्लिक करते हैं तो सौ बंदों की लिस्ट है वो आ जाएगी। <clears throat> जैसे मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये नेट थोड़ा स्लो चल रहा है इसलिए थोड़ा टाइम लग रहा है। ये देखिए, ठीक है, ये सौ बंदों की लिस्ट है वो ओपन हो चुकी है। मतलब अब सौ बंदों के इस बैंक के जो सौ बंदे स्टार्टिंग के उनके टोटल के नाम है वो दिखाई दे रहे हैं। ठीक है, अब सौ से ऊपर है जिनके मतलब आपको नाम वगैरह सर्च कर रहे हैं तो नॉर्मल सी बात है, हो सकता है आपका एक सौ एक नाम, एक सौ एक नंबर पे नाम हो, तो वो उसको, वो उस, आपको कैसे देखना है उसके लिए मैं बता दूँ, ये या तो आप नेक्स्ट कर सकते हैं या सेकंड रो में क्लिक कर सकते हैं। नेक्स्ट पे क्लिक करोगे तो आप नेक्स्ट बटन पे क्लिक करते ही दूसरी रो में चले जाओगे। ठीक है दोस्तों, इस तरह से अब मतलब ये नेक्स्ट रो एक सौ एक नंबर स्टार्ट हो गया, गुरमेल सिंह गुरतेज सिंह बंदा है, ठीक है। इसका जो पैंतालीस हज़ार चार सौ चौहत्तर रुपये का लोन है, ठीक है, और ये कुल छूट की राशि है वो भी दी हुई है। इसमें ऊपर ये भी स्पष्ट लिखा हुआ है, ये देखिए details of loan distributement and outstanding, ऋण भुगतान एवं बकाया राशि का विवरण 30 नवंबर 2018 तक, मतलब 30 नवंबर 2018 तक ये जो एक मतलब 100 बंदे हैं इनका इतना इतना ऋण है वो बकाया पड़ा है, और वो टोटल का टोटल है वो मतलब इसमें बताया हुआ है, ये भी बताया हुआ है कि छूट के लायक है। मतलब ये 30 नवंबर वाला सिस्टम है ना, जो उन्होंने डिफाल्टर नॉन डिफाल्टर वो सब वर्ड जोड़े थे इसमें, ठीक है, तो उसमें ये आ, मतलब स्टार्ट है। तो इस ये 30 नवंबर वाला जो बात है इस पे इसके हिसाब से मैं आपको बता दूं कि इनको सहकारी बैंक ने बोला भी है कि पैंतालीस हज़ार चार सौ चौहत्तर रुपये का जो आपका लोन है, और इसमें एक ऑप्शन है कुल छूट की राशि, मतलब अगर पैंतालीस हज़ार चार सौ चौहत्तर रुपये का इस बंदे का लोन है तो इसको छूट कितनी मिल सकती है, कितना अवेलेबल है इसकी छूट, तो इसमें स्पष्ट लिखा हुआ है छूट की राशि है वो भी पैंतालीस हज़ार चार सौ चौहत्तर पॉइंट इकतीस है। मतलब कुल मिलाकर के डेढ़ लाख रुपए का लोन या लाख रुपए का लोन था, उसमें से पचास पिछली बार माफ़ हुए थे और इन्होंने मतलब निकाला है कि भाई दो लाख रुपए तक माफ़ होंगे, ठीक है, तो दो लाख रुपए तक माफ़ होंगे, तो उसके हिसाब से तो ये कंप्लीट है, कोई दिक्कत नहीं है। पैंतालीस हज़ार चार सौ चौहत्तर मतलब टोटल लोन है बचा हुआ वो माफ़ हो रहा है, ठीक है। तो इस तरह से आपको इस वेबसाइट पर जा कर के चेक करना है कि आपको आपका जो लोन है वो कौन से बैंक का है, ठीक है। मैं आपको दोबारा वेबसाइट बता देता हूँ, दोबारा आप इसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, L W A dot Rajasthan dot G O V dot in. ये पेज, इस पेज पे जाओगे, ठीक है, तो इस पेज पे जाते ही आपको ये पूरी डिटेल आ जाएगी, मतलब कौन सा डिस्ट्रिक्ट आपका, पहले डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है डी सी सी बी, ठीक है, उसके ब्रांच का नाम सेलेक्ट करना और उसके बाद में आपका जो होम होम ब्रांच है, मतलब पंचायत लेवल की जो ब्रांच है जहाँ से आपने लोन ले रखा है वो आपको सिलेक्ट करना है, ठीक है। तो वो सिलेक्ट कर लोगे तो आपको सब पता चल जाएगा, मतलब कि किन किन बंदों का, आपके गांव के कौन कौन से बंदों का लोन है वो माफ़ हुआ है, कौन कौन से बंदों का कितना कितना लोन माफ़ हुआ है। और आपका मतलब जैसे सपोज करो किसी, जैसे आपके पापा का या आपका या आपके दादाजी के नाम से किसी के नाम से खाता है, तो उस खाते में आपका कितना लोन माफ़ हुआ है ये भी कंप्लीट डिटेल आपको मिल जाएगी। और ये डिटेल जो मैं आपको ये भी बता दूं कि पिछली बार जैसे एक, जैसे सपोज करो कि एक लाख रुपए का लोन था, उसमें से पचास हज़ार रुपये सरकार ने माफ़ कर दिए, उसके बाद में जो लोन बचा है वो डिटेल यहाँ पे दी हुई है, ना कि उस पचास हज़ार को जोड़ करके दी हुई है। वो पचास हज़ार पीछे वाले हैं वो जोड़े नहीं गए हैं इसमें, ठीक है, तो वो डिटेल नहीं है इसमें, सिर्फ वही डिटेल है मतलब जो पचास हज़ार माफ़ होने के बाद में जो रुपए बचे थे वो डिटेल दी हुई है, ठीक है। इसमें सीमांत और लघु किसान के बारे में भी बताया गया है, ठीक है, भी कौन सी कैटेगरी का किसान है, मतलब आदर्श में आता है किस तरह से, जैसे लोन का पूरी डिटेल आईडी भी दी हुई है, नाम दिया हुआ है, पिता का नाम दिया हुआ है, कैटेगरी दी हुई है। पचास हज़ार माफ़ होने के बाद में तीस नवंबर दो हज़ार अठारह तक इनका कितना लोन बकाया था वो भी दिया हुआ है, अस्सी हज़ार रुपये बकाया था, ठीक है। उस पर ब्याज कितना लगा है, अभी तक कोई ब्याज नहीं लगा है, ठीक है। अन्य चार्जेस जो हैं वो कितने हैं, कितना रुपये लगा है वो भी कुछ नहीं लगा हुआ है, ठीक है। और इनका जो कुल टोटल है वो कितना है, अस्सी हज़ार रुपये। और लास्ट जो लास्ट सेकंड लास्ट जो ऑप्शन है वो है खुल छूट की राशि, मतलब अगर मा, कर्ज माफ़ी में इस बंदे का नाम आए, इस खाते का नाम आए तो इनका कितना कर्जा माफ़ हो सकता है, तो इसमें स्पष्ट लिखा हुआ है अस्सी हज़ार, मतलब अस्सी हज़ार लोन था और पूरा का पूरा माफ़ हो जाएगा, इसके लिए ये बंदा एलिजिबल एलिजिबल है, ठीक है। लेकिन अभी तक जो क्यों अभी तक जो ऋण माफ़ी के प्रमाण पत्र हैं वो सिर्फ तीन दिन तीन शिविरों में बांटे गए थे और वो भी पाँच पाँच शिविर लगाए गए थे प्रत्येक जिला स्तर पर। उनमें तो मतलब पाँच ही पंचायत आई होंगी तो बाकी पंचायतें बच गई, तो उनके शिविर हैं वो चौदह फरवरी से लगने हैं, वो स्टार्ट हो रहे हैं। चौदह फरवरी के बाद आप वो इन शिविरों में उनके जो ऋण माफ़ी प्रमाण पत्र हैं वो वितरित किए जाएंगे, ठीक है। इसीलिए यहाँ पे लिखा हुआ है पेंडिंग विद बेनिफिशरी। अगर आपकी पंचायत पंचायत समिति में लग चुका है और आपको ऋण प्रमाण पत्र जो मिल कर्ज माफ़ी का प्रमाण पत्र है वो मिल चुका है, तो यहाँ पे पेंडिंग विद बेनिफिशरी नहीं लिखा हुआ आएगा, ठीक है। इसमें डिस्ट्रीब्यूट जो सर्टिफिकेट है ये लिखा हुआ आएगा, ठीक है दोस्तों। इस तरह से आप अपना, अपने परिवार का या अपने गांव का किसी का भी नाम है वो चेक कर सकते हैं। अगर आपके पास एप्लीकेशन आईडी है तो आप नॉर्मल सी बात है, ये जो एप्लीकेशन स्टार्टिंग की आईडी है, ठीक है, इसमें भी आप रिपोर्ट में जा कर के मतलब चेक कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो इसमें पूरी इन्फॉर्मेशन दी हुई है, पुरानी वाली और नई वाली दोनों आप चेक कर सकते हैं। पुराना आपका अगर माफ़ हुआ है तो कितना हुआ है, दोनों स्कीम है, अठारह उन्नीस की ओल्ड स्कीम भी है और नई स्कीम भी है, ठीक है। बैंक का नाम, आपका जिला जो भी है वहाँ से सिलेक्ट करोगे, ब्रांच का नाम सिलेक्ट करोगे और पैक्स का नाम सिलेक्ट करोगे, सबमिट बटन पे क्लिक करोगे तो नीचे दस बंदों की लिस्ट आ जाएगी। अगर उस लिस्ट को बढ़ाना चाहते हो, यहाँ तो दस बंदे दिए हुए यहाँ पे शो कर लीजिए, तो सौ बंदों की लिस्ट वहाँ पे दिखाई देगी, ठीक है दोस्तों। तो यही थी आज की अब नई अपडेट जो मैंने आपको बता दी है। अब पूरे डिटेल्स हैं जो इसकी, जो पूरे मैं आपको ये भी बता दूं कि पूरी सभी पंचायत समितियों के हंड्रेड परसेंट डाटा तो इसमें अपलोड नहीं हुए हैं अभी तक, लेकिन आने वाले चौदह फरवरी तक हंड्रेड परसेंट डाटा है वो अपलोड कर दिए जाएंगे। अभी तो मतलब किसी का पचास परसेंट हुआ है, किसी का साठ परसेंट हुआ है, किसी पंचायत समिति का अस्सी परसेंट डाटा अपलोड हुए हैं, अभी हो रहे हैं, थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन अंदाज़ा है कि चौदह फरवरी तक सभी के डाटा हैं वो अपलोड हो जाएंगे, तो वहाँ से भी आप देख सकते हैं, ठीक है दोस्तों।
तो आज की यही अपडेट थी जो मैंने आपको बता दी है। मिलते हैं अगली नई वीडियो, नई न्यूज़, नई योजना के साथ। मेरी वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय जवान जय किसान।